नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर अमरिस्तर कमिशनर 8 पुलिस ने 5 जुलाई की रात को एक युवक के हुए अपहरन के मामले में दो और युवकों को किया ग्रिफतार अमरिस्तर में 62 लाग की लूट के मामले को पुलिस ने दो दिन में सुल जाया पैसे हडपने की खातिर शिकायत करताने ही बनाई थी जूटी काहन लक्षमी नव युवक सबा की और से 31 वी वार्षिक मता की चौंकी का किया गया योचन विधायक बावा हैंडरी विधायक रमन अरोडाने की उप्लिस अरब भल चल विस्तार से अमरिस्तर कमिश्णरेट पुलिस ने 5 जुलाई की रात रंजीत अवैन्यू से कार समेत एक युवक के अपहरन के मामले में दो और युवकों को गुर्दासपुर से ग्रिफतार किया है पुलिस ने करीब 10 दिन पहले इस समंद में 2 रुपियों को ग्रिफतार किया था इस समंद में ADCP अभिमन्यू राना ने बताया कि पीती 5 जुलाई की रात गाडन कालोनी निवासी प्रवजोत सिंग अपने दो बेटों के साथ रंजीत अवैन्यों में रेस्टोरेंट में खाना खाने पहुंचे थे परिवार को वहीं उतारने के बाद दोनों बेटे कार से रंजीत अवैन्यों स्थित अन्य रेस्टोरेंट में चले गए थे बीस मिनट बाद प्रवजोत को बड़े बेटे ने कॉल करके बताया कि उसके छोटे भाई का चार पिस्तोल धारी युवकों ने कार सहित अपहरन कर लिया है परिवार ने तुरंत पुलिस को जान करी दी इस बीच कार बाईपास के पास स्थित इन आउट बेकरी के बाद खराब होगी पुलिस नाका भी पास में होने से अपहरन करता कार वप्रवजोत के छोटे बेटे को वहीं छोड़ कर फरार हो गए एडिसीपी ने बताया कि पूछताच में सामने आया है कि चारो अरोपी लूट पाट की वारदातों को अंजाम देने वाले हैं पहले पकड़े गया रूपियों की पहचान गुर्दासपूर जले की तहसील बटाला के गाउं खलीरपूर निवासी रमंदीप सिंग और विकी के रूप में हुई थी वहीं आज पकड़े गए रुपियों की पहचान डेरा बाबा नानक स्थेत मोहला फते सिंग के चंदर कुमार संदू उर्फ शुभम तथा चंदू माज़ा निवासी परमवीर सिंग उर्फ नानक की तौर पर हुई है अमरिसर से हल चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट वाह के अपनी टीम ते को लो उस तरीके ना लड़के फड़े गए ने और जिसना जिसना असी ब्यानी दस्यासी के एसरा बदूख तीनोंक ते वो बच्चानों लाएके गए ते एसरा की ता उस सारा कुझ आज क्लियर हो गया और उदे बीच वो सारा कुछ मन गेने के बेशी विल्कुल ऐसरा गेता है मगर गड़ी आटोमेटिक होन करके ते उदे गेट दा दे जड़े हैंडर है वो उना क्लो नहीं खुल सके जिसी वज़ाना वो गड़ी चालिके ते चलेगे पुलस ने बहुत अच्छा सारा काम किता सीपी साफ दे में उना जी पूरी टीम ने वो बहुत वदाई दे पापतर है कि सीपी साफ दा तुसी पिछले कुछ तैम बार अगर देखा जावे कि सीपी साफ हर काम नो निजजी काम लागे तो कर देने और आएगे नो बिलकुल सनमान भी देने इंशोरंस भी देने ते ऊधरे नाल-नाल ऊगर करके देने इस तो एप रूब होंदा है कि सीपी साफ दे जो इस वरन सुन धिया ने ते तोन आदी टीम भी दो काम कर दिया होस देन्टात मेरं करके कर दिया और उड़ दे मताबग की सीपी साफ ने करके दाया सीपी साह दो दिन पहला एक वड़ी व वो इडिन्टिफाई होन दे हैं ते इना विचो चार दोशी जिना दे नाम है गया है रमन्दीप सिंग विक्की पहला ए दोशी गिरफतार किते जान दे हैं जड़े की गुर्दासपूर दे रहन वाले हैं इना दे फिर फार्दिंग शाफ थे बाकी दोशी चंदन कुमार ते परम्बीर सिंग उर्फ नानग इना दोवादी भी गिरफतारी किती जान दिया है कुल मिला के चार दोशी जड़ी है कि गिरफतार कर ले गई हैं इना दी मुडले तोर दे पुछकिश चंगी तरी किनाल पुछकिश करनतवाद एक गल सामने आई है कि ए परंबीर सिंगुर्फ नानक दे क्यान थे अमरिसार शेयर दे विच कोई गड़ी सोफ टार्गेटियनू कहले आइडेंटिफाई करके उना तो गड़ी खोनी सीगिया क रंजीत वेन्यू दे वीचे गुम दे रे काफी चेहर तक काफी गड़ी आना ने वोच की थी बड़ इना नो कोई सोफ टार्गेटियन नहीं लबया बाच इना ने वेख्या कि एक्स्यूवी जिनी गड़ी सीगिये दे विच दो बच्चे ही ने ते ए सोफ टार्गेट गड़ी लेके उसों मोके थे ना ली एक इना ना न ली वीची सिगा गड़ी दे नो लेके फरार होगे जदो उस तो बाद फिर ए डेल वेट शेशन तो ट्रेन फढ़के वेएर का दे वापस अपनी गुर्दासपूर चले जान दे या एक पांच तार्गी दा वक्वाए थ अम्रिसर के थाना कंटोनमेंट पुलिस को एक व्यक्ति की तरफ से शिकायत दर्ज करवाई गई थी कि बैंक से 62 लाक रुपए निकलवा कर अपने घर जा रहा था और रास्ते में दो कारों में सवार लगबग पांस से छे अग्यात व्यक्ति कोने हत्यारों की नोक पर उसकी गाड़ी रुकवा कर उससे 62 लाक रुपए चीन लिए और मोके से फरार हो गए वहीं जब पुलिस ने गहनता से इस मामले की जांच की तो पाया कि शिकायत करता का रिष्टेदार जो कि कैनेडा में रहता है उसने अपनी जमीन की पावर आफ अटॉर्णी शिकायत करता के नाम कर रखी थी और जमीन बेचे जाने के बाद पैसे शिकायत करता के पास ही आने थी और उसने उन पैसों की हड़पने की खातर ये जूटी कहानी बनाई जिसके बाद पुलिस ने शिकायत करता वह उसके पिता के उपर मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू कर दी है अमरिस्तर से हल चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट के वेची सीगी फोदे वेचे ना नो पैसे मिले सीगे एक तरोड वी लाक जेदे वेचे उठ वंजा लाक है नो काउंट चे ट्रांसपर होए ते बाट लाक रपी याओना नो कैश बिता कि मावला थोड़ा शक्की पाया गया कि पैसे उस दे सीगे फिर अगे काल ऐस्ट चो इस्पेक्टर सेंटर सेंग ने टक्नीक उता उर्ट सारी यादी परताल की थी सीसीटीवी फोटज लए बैंक्स तों परताल की थी जा जिन्हें जमीन खरीती येदी कुर सेंग वेचे लक्षमी नवयुवकस सभा लक्षमीपुरा जालंधर की और से 31 में वार्षिक माता की चौंकी का योजन बड़ी ही श्रदाभाव से किया गया जिसमें राजकुमार सैगल एंड पार्टी ने माभगवती की मेहमा का गुनगान कर उपस्तित भक्तों को जूमने पर विवश कर दिया इस मौके पर विधायक बावाहनरी विधायक रमन अरोडा पूर्व सीपियस केडी भंडारी पूर्व पार्षद बालकृष्न बाली ने विशेश रूप से उपस्तित होकर माथा टेक माभगवती का आशिरवाद प्राप्त किया इस दोरान सबा के सदस्यों की और से आई हुए सबी गणमाने व्यक्तियों को मा की चुनरी देकर विशेश रूप से सनमानित भी किया गया इस मौके पर रमन शर्मा सहित असंक्य भक्तेजन भी मौजूद रहे जाल अंदर से हल चल के लिए कैमरामेन सुरेंद्र बावा की रिपोर्ट मा दिरिया दुआ बावा कम आया मा दिरिया दुआ बावा कम आया विश्व हिंदू परिशत और रामभाग कमेटी की तरफ से फिरोस्पर चावनी रामभाग में तीच का त्युहार बड़ी ही दुम नाम से मनाया गया जिसमें पंजाबी सब्याचार को दर्शाते हुए महिलाओं ने गिद्दा बोलिया और नाच गा कर इस त्युहार को मनाया इस मौके पर मिस्तीज पंजाबी सब्याचार को दर्शाते हुए पंजाबी ड्रस पहनने वालों को सनमानित भी किया गया तो वहीं विश्व हिंदू परिशद के कारे करताओं ने बताया कि रामबाग कमेटी के सायोग से तीच का त्योहार मनाया जा रहा है जो कि आपस में बिल जुल कर रहना और आप सी प्रेम को बढ़ावा देता है उन्होंने कहा कि विश्व हिंदू परिशद कमिटी फिरोसपर समय समय पर समाज सेवा के काम करती आ रही है वहीं उन्होंने कहा कि 23 अगस्त को नकली अंग लगाने का कैम्प भी लगाया जाएगा जिसमें जरूरतमंदों को निशुलक नकली अंग जरूरत के मताबिक प्रदान किये जाएगे और 26 अगस्त को बांटे जाएगे फिरोसपर से हलचल के लिए मंजीत सिंग की रिप शास मेरी शरीराम भारत विकास परिशाद आज की जोग प्रोग्राम श्रीराम भाग् चण कर रहा है इसके साथ ही साथ 23 तरीक को भारत विकास परिशाद विवेकानांद वर्ड स्कूल में आर्टिविशल लेंब जो बनावटी अंग है हमारे वो जूरत मंदों को 23 तरीक को नाप लिया जाएगा और 26 तरीक को उनको वित्रित किये जाएंगे और ये पूरा कैम्प निशुल को ह होगा यह भारत विकास परिशाद एक सीतर सोई का प्रजेक्ट जो है श्री सिनातन दरुनसवा फूजी विजार में चला रही है पिछले आड़ मीने से लगभग 50,000 लोग उसमें भोजन कर चुके हैं अब तक और हम भारत विकास परिशाद के सदस्या इसी तरह अंतक बिन प्रोग्राम बहुत ही सोना बहुत ही वदिया है और सब लोकाने वर्च पाटिस्पेट किता है और बहुत सोना दीज़त्यान मनाया जा रहे है दिव्य ग्यान दुखनिवारन चड़नी महायग्य किया गया जिसमें मा महकाली का दिव्य जूला लगाया गया इस दुरान दूर दूर से भगता कर मा का पूजन एवम हवन यग्य में भाग लेकर कश्टों से मुक्ति पा रहे हैं इस मौके पर धाम के संस्थापक जोतिश चारे इंद्र देव बबलू पंडित ने बताया कि हर शनिवार को साएं छे बजे यग्य शुरू होता है जो भगत सची श्रदा लेकर यहां आता है उनकी हर मनुकामना पूरी होती है यह यग्य मा के आदेश से निशुलक किया जाता है इस मौके पर लंगर भी लगाया गय इस अफसर पर धाम के स्रिष्टी नरिंदर दीपक सेठी सहित संक्य भक्तिजन भी मौझूद रहे जालंदर से हल्चल के लिए कैमरामेन सुरेंद्र बाबा की रिपोर्ट समाज में बहुत सारा ब्रह्म है ब्रह्म क्या रहा है पहली बात तो आतित श्याट्रा बताने वारे लोगों को पुदह ही बता रहा है कि बताना क्या है कि वेद साज्रे पर प्ड़िपर करें आपको भी नरग क्यों ले जा रहे हैं अब कही बारों को खेते हैं कि भी आपको ऐसे हैं असे जैसे नहीं को तो साच्छर मीं कहिता है आप जय से भी आतुस्त्र पर आप में से कोया है कि यह देखे आप यह देखे आप यह कर्यूग है वह आप पर शारे माता पिता नहीं होती हैं कि अधियर माता पिता भी कर्भाव से कुछ बंदियां बहुत सारी प्रविया तो इसके पाउटू में आपके सम्मार पर नहीं गुर्द्वारा श्री गुरु तेंग भादूर साहिब लोकसबा प्रित्वी नगर चालंदर में नोजवान शूरविर सेवक दल की और सेमासिक लंगर का योचन किया गया जिसमें दल के सभी सिवादारों ने संगतों को कड़ी वारुमाली रोटी का लंगर भेंट किया इस मौके पर मुक्तियार सिंग, दीपक चौरसिया, रनबीर सिंग, कुलदीब सिंग, सुक्चरन सिंग, हरदीब सिंग, मंजुंदर सिंग, मक्खन सिंग, युवराज सिंग भी मौजूद रही जालंदर से हलचल के लिए कैमरामेन सुरेंद्र बावा की रीपोर्ट जो मिहनावरी समाग में हर संगरान तो बाद जो एतवर होंता है करवाई जानते हान इसे तरह जो आईदे दिवान हान ओ करवाईगे हान जैसे पाही सुकदेव सिंग जी कथा वाचक अते पाही अफ्तास हैं जी हजुरीदा की जी ने सावन महा के उपलक्ष में सिद्शक्ति पीठ श्री देवी तला मंदर के पावन प्रांगन में श्रंखला बद माता की चौंकियों का योजन की अज़ारा है जिसके तहता योज़त माता की चौंकी में टीना सिंग एंड पाटी ने माभगवती की महमा का गुंगान कर भक्तों को जूमने पर विवश कर दिया इस चौंकी की शुरुआत भचन का एक विजे गोडा ने गनेश वंदना को गाकर की इस मौके पर श्री देवी तला मंदिर प्रबंधक कमेटी के महसाचीव राजेश वेज, कोशा द्यक्ष पविंदर बहल, उपा द्यक्ष ललित गुपता, सीए विया मरोडा, रमन शर्मा, सारव शर्मा, भूशन कोली, पवन मेता, सहित संक्य भक्तेजन भी मौजूद रह जालंदर से हलचल के लिए कैमरामेन सुदेश भागत की रिपोर्ट मायनी मेरा वालिय मैं कैंदिया मायनी मेरा वालिय मैं कैंदिया मेरा वालिय मातों, सुपिता अपा लेनी है, दोनो हाग उपर गर की 1, 2, 3, 4 क्या हो खो, क्या हो हो? माएनी में सारिया, मुन हम काम नहां पूरियां करें, तो चटनी करें, रखें जामा दा दिया, दो, चाली के साथ माएनी में ना भालिये में गेंगिया माएनी में ना भालिये में गेंगिया आज चौथे दिन, सावन वेले दे चौथे दिन, मादे दरवार वेची, बहुत ही सुंदर संक्रिप्सन कारेने तो ऐसे दरा लड़ी बार प्रोग्राम जो है, अच्छी तरीक तक चलेगा, सावन वेले की हर शाम, मा के ना सिद्शक्ति पीठ श्री देवी तला मंदिर में गो सेवा मिशन के अध्यक्ष स्वामी, कृष्णा नंदे जी की अध्यक्षता में अफसर में आकर आर्थी के साथ संपन होई, इस अफसर पर इलाकावासियों ने पुश्पवर्शा कर प्रभात फेरी का भव्य स्वागत किया, अरंत में प्रसाद रूपी लंगर भी वित्रित किया गया, जालंदर से हल्थ चल के लिए कैमरामेन संदीप शर्मा के साथ कु जालंदर से हल्थ लंगर आर्थी् कर दो कर दो कर दो कर दो सिद्य शक्ति पीठ श्री देवी तिला मंदिर के पावंदर बार में सबताई का भजन संध्या का आयोचन किया गया इस सब भजन संध्या में प्रसेद भजन गाई को ने मा की महमा का गुनगान कर उपस्तित भक्तों को जूमने पर विवश किया इस मौके पर श्री देवी तला मंदिर प्रबंदर कमिटी के कैश्यर पविंदर बहल लेखा कर मेश शौंकी सादूराम कालिया सेवादार मास्टर हरी चंद शिव सहगल कपिल सहगल और विनोध शर्मा ने भजन पाटियों को मंदिर का समरिती चिन देकर सनमानित किया जालंदर से हलचल के लिए कैमरामें संदीफ शर्मा की रिपोर्ट सिद शक्ति पीठ श्री देवी तरा मंदिर में गो सेवा मिशन के ध्यक्ष्ट स्वामी कृष्णनन जी के ध्यक्ष्टा में 19 जुलाई से 27 अगस्त तक 40 दिवसी अखंड संकीरतन दिन रात की अचारा है जिसके 33 दिन सुबह पहले रामायन जी के पाठ का उच्चारन और सामोहिक सुंदरकान के पाठ किये गे जिसके पश्चात साई चार बजे भचल संकीरतन मंदली ने मनमोह का भचनों का गुनगान वमश्री हरी नाम संकीरतन कर भक्तों को मंत्र मुग्द किया इस अफसर पर युवा भाच्पा नेता रोबिन सांपला ने विशेश रुप से पस्तित होकर आशिरवाद प्राप्त किया इस दोरान स्वामी कृष्णानन जी और स्वामी आजवय अनन्द महराज ने अपने प्रवचनों के माध्यम से उपस्तित भक्तों का मार्ग दर्शन भी किया इस मौके पर संक्य भक्तिजवन भी मौजूद रहे जालंदर से हलचल के लिए कैमरामेन प्रवचोत सिंग के साथ कुष चाबला की रिपोर्ट के साथ किया सब्सक्तित भी मौजूद रहे लिजर जनवें बोने गिला इस बर्ड गभाई देना तक हर से प्रभ तगते प्रक्टा देके दे आजाते हैं नावक कोई पुलाएं देटे जामनाव परति खेंडा कोई काते हैं आजाते हैं नावक कोई पुलाएं देटे सिद्ध शक्ति पीठ शुल्ड़। साथ राचकुमार सहगल संजीव. राजन चीनू सैगल रमंधला मनमोहन चड़ा नरेंदर शर्मा वरिंदर शांत लकी राजेंदर कपूर सहित माभक्त मौजूद रहे जालंदर से हलचल के लिए कैमरामेन संदीप शर्मा की रीपोर्ट रहे जालंदर शर्मा वरिंदर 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 और अबन्त में हलचल की गतिविदियों पर एक नज़र फिर से अमरिस्तर कमिशनर 8 पुलिस ने 5 जुलाई की रात को एक युवक के हुए अपहरन के मामले में दो और युवकों को किया ग्रिफतार अमरिस्तर में 62 लाग की लूट के मामले को पुलिस ने दो दिन में सुल जाया पैसे हडपने की खातिर शिकायत करताने ही बनाई थी जूटी काहन लक्षमी नव्युवक सबा की और से 31 वी वार्शिक मता की चौंकी का किया गया योचन विधायक बावा हैंडरी विधायक रमन और उडाने की इसके साथ ही अब तक की गतिवी धियास मत होती है और ताजा चौंकारी के लिए देखते रहिए हलचन झाल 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 झाल